नमस्कार, मैं रितेश कुमार, आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में आप सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं के लिए एक अच्छी खबर निकल के आ रही है कि icds विभाग की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है, जिस लेटर में आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को प्रति माह प्रोत्साहन राशि देने का निर्देश आ चुका है। जी हां आंगनबाड़ी बहनों, आप सभी के लिए प्रति माह प्रोत्साहन राशि देने का निर्देश आ चुका है। आइए जानते हैं किस काम के लिए और कौन-कौन से काम है जिसके लिए आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को प्रति माह प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। और आज का ये वीडियो सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ किस काम के लिए आपको प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये जो लेटर जारी हुआ है वो सोलह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को लेटर जारी किया गया है, जिसकी संचिका संख्या है तीन सौ उनचास। प्रेषक हैं नोडल पदाधिकारी poshan abhiyan icds निदेशालय बिहार पटना की तरफ से लेटर जारी किया गया है। सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी बिहार पटना, यानी पूरे बिहार के डीपीओ को ये लेटर जारी किया गया है और पूरे बिहार में ये लेटर सामान्य रूप से लागू होने वाला है। और जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे इस लेटर का जो विषय दिया गया है, poshan abhiyan अंतर्गत पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में उत्कृष्ट कार्य करने वाली आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका को प्रोत्साहन राशि प्रदान करने के संबंध में। तो आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। जैसे कि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन पर उनका जो कार्य होगा, अच्छे से कार्य करती हैं तो उनको हर महीने प्रोत्साहन राशि मिलेगी। नीचे जानेंगे किस प्रकार से आपको प्रोत्साहन राशि दी जाएगी, इसकी कंडीशन क्या है और कब से कब तक इसको लागू किया गया है। वीडियो काफ़ी यूजफुल है। आप सभी ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक वाला बटन दबाकर इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, महाशय उपयुक्त प्रासंगिक विषय के संबंध में सूचित करना है कि भारत सरकार के दिशा निर्देश के आलोक में poshan abhiyan अंतर्गत पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में उत्कृष्ट कार्य करने वाली आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं को प्रति माह प्रोत्साहन राशि देने का प्रावधान किया गया है। प्रोत्साहन राशि प्रदान करने हेतु निम्न मानक निर्धारित किए गए हैं। देखिए, प्रोत्साहन राशि आपको देने के लिए कुछ नियम है जो यहाँ पे लागू किए गए हैं। एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेकर इकतीस दस दो हज़ार इक्कीस के अवधि में जो आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं ने काम किया है उनको हर माह प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। और नीचे भी आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पे एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से आगे की अवधि के लिए है, जिसमें भी कुछ कंडीशन लागू है, तो वो क्या है चलिए पहले इसको देख लेते हैं।
जैसे कि पहला में दिया गया है आंगनबाड़ी सेविका के लिए, आंगनबाड़ी सेविका द्वारा पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन को डाउनलोड करना और लाभार्थियों को जोड़ा जाना। सेकंड में है होम विजिट के माध्यम से योग्य लाभार्थियों को टीएचआर वितरण करना, ये सेविका के लिए है। और यहाँ पे देखिए आंगनबाड़ी सहायिका के लिए क्या दिया गया है, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान टीएचआर के वितरण के लिए आंगनबाड़ी सेविका को सहायता प्रदान करना या महामारी के दौरान अन्य सेवाओं में सहयोग प्रदान करना, ये सहायिका के लिए है जो आंगनबाड़ी सेविका के साथ मिलकर कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान टीएचआर वितरण हो या और भी बहुत सारे जो अन्य कार्य किए गए हैं तो उनके द्वारा जो सहयोग मिला है तो उनको भी प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। और जैसे कि खंड बी में आप लोग देखेंगे कि एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से आगे की अवधि के लिए, यानी ये जो महीना है इस नवंबर महीने से अब आगे जो भी कार्य होगा उस अवधि के लिए आइए जानते हैं कि किस प्रकार से आपको पोषण ट्रैकर ऐप पर काम करना है कि आपको हर माह प्रोत्साहन राशि दी जाए। जैसे कि यहाँ पहला में दिया गया है कि ए डब्ल्यू सी द्वारा प्रति माह जीरो से छः वर्ष आयु के कम से कम 80 प्रतिशत बच्चों का वृद्धि निगरानी करना, यानी आपके द्वारा पोषण ट्रैकर ऐप में जो बच्चे हैं उन बच्चों में कम से कम 80 प्रतिशत आपको वृद्धि निगरानी करना है। उसके बाद दूसरा में दिया गया है आंगनबाड़ी कार्यकर्ता द्वारा प्रति माह कम से कम 60 प्रतिशत गृह भ्रमण किया जाना है, जिसमें सभी प्रकार के लाभार्थियों का घर शामिल हो। कि पोषण ट्रैकर ऐप में जो होम विजिट का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें सभी लाभार्थियों के घर जाकर हमको होम विजिट करना है, उसमें कम से कम 60 प्रतिशत आपको गृह भ्रमण किया जाना है। अब आइए जानते हैं आंगनबाड़ी सहायिका के लिए। देखिए यहाँ पे दिया गया है माह में कम से कम 21 दिनों के लिए आंगनबाड़ी केंद्र को खोलना, यानी सुबह में जो आंगनबाड़ी सहायिका हैं वो आंगनबाड़ी केंद्र को खोलती है, तो उसमें जो कम से कम 21 दिन के लिए वो आंगनबाड़ी केंद्र खोलती हैं तो उनको इस प्रकार की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। उपरोक्त मानक का निर्धारण पोषण ट्रैकर ऐप में आंगनबाड़ी के खुलने एवं बच्चों की उपस्थिति के आधार पर निर्धारित किया जाएगा। ये देखिए ये सहायिका के लिए है और सेविका के लिए देखिए क्या करना है, जिसमें कि पोषण ट्रैकर ऐप में जो बच्चे हैं उनका कम से कम 80 प्रतिशत वृद्धि निगरानी चार्ट भरना है, 60 प्रतिशत गृह भ्रमण करना है और भी अन्य जो सेवाएं हैं वो आपको पोषण ट्रैकर ऐप पर अगर आप लोग मंथ में इस प्रकार कार्य करते हैं तो आपको हर महीने प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। अतः अनुरोध है कि उक्त का अनुपालन किया जाए। तो देख सकते हैं कि icds विभाग ने ये पत्र जारी कर दिया है और इस पत्र के माध्यम से अब आप सभी को इन कामों के लिए आपको हर माह प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। तो मिलते हैं फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।